Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, आज की इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ghatna chakra drishti current affairs को, जो कि आने वाले एग्ज़ाम यूपीपीसीएस प्रीलिम्स 2022 जो कि 12 जून को निर्धारित किया गया है। साथ ही जो बीपीएससी है, अपकमिंग एग्ज़ाम है, एम एमपीपीएससी का है, ठीक है। तो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं, खासकर जो UPPCS RO ARO का मेंस लगा हुआ है और अन्य वनडे प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो है ये इम्पॉर्टेंट current affairs होगा, और ख़ासकर पीसीएस के लिए तो इसको घोर के बिल्कुल पी जाना है। तो दोस्तों आइए हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। आप इनका यहाँ पर देख सकते हैं, इंडेक्स है, अनुक्रमणिका है, क्या क्या कवर किया गया है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग राष्ट्रीय परिदृश्य को कवर करते हैं। पहला तथ्य है आंध्र प्रदेश में तेरह नए जिले। तो 4 अप्रैल 2022 को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी द्वारा राज्य में तेरह नए जिलों का उद्घाटन किया गया है। नए जिलों के उद्घाटन के पश्चात राज्य में कुल जिलों की जो संख्या है वह तेरह से बढ़कर छब्बीस हो गई है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा, तेरह नए जिलों का उद्घाटन जो किया गया है वो आंध्र प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। टोटल जिले पहले जो थे वह तेरह थे, तेरह और हो गए, टोटल छब्बीस हैं। साथ ही जो पच्चीस सीटें हैं ये किसकी हैं, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की लोकसभा जो निर्वाचन क्षेत्र है, सीटें वहाँ पर कितनी हैं, पच्चीस सीटें हैं। जिले कितने हैं, छब्बीस जिले। जो तेरह नए जिले हैं वो कौन-कौन से हैं, एक सरसरी निगाह से आप देख सकते हैं। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला नहीं है। पहला है पार्वतीपुरम मान्यम, दूसरा अल्लूरी सीताराम राजू, तीसरा अनाकपल्ली, चौथा है काकानीडा काकीनाडा और पांचवा है कोनसीमा, छठा है एलुरु, सातवां एनटीआर, आठवां पलनाडु, बापटला, नंदयाला, अन्नामैया, श्री बालाजी, श्री सत्य साई। ये टोटल तेरह जिले हैं। प्रत्येक जिला एक लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से सटा हुआ है। तो याद रखिए छब्बीस जिले, टोटल छब्बीस जिले हैं, लेकिन सीटें जो है वो एमपी की जो है वो पच्चीस सीटें हैं। हालांकि विशाल आदिवासी आबादी की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए अराकू एसटी निर्वाचन क्षेत्र दो जिलों that is Alluri Sitaram Raju और पार्वतीपुरम मान्यम के साथ अकेला अपवाद है। इसलिए जिले तो हैं आपके पच्चीस छब्बीस, लेकिन सीटें होंगी एमपी की पच्चीस।
जनगणना 2011 के अनुसार प्रत्येक जिले में लोगों की औसत संख्या अड़तीस दशमलव पंद्रह लाख थी। ये जो पॉपुलेशन थी वो नए जिलों के गठन के पहले थी। तेरह नए जिलों के गठन के पश्चात यह संख्या घटकर उन्नीस दशमलव जीरो सात लाख प्रति जिला हो गई है। तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप याद रखिए कि आंध्र प्रदेश में जो नए तेरह ज़िले बने हैं, ठीक है, टोटल ज़िले छब्बीस हो गए हैं। कौन कौन से ज़िले हैं इतना तो याद नहीं रख पाओगे ना एग्जाम में पूछेगा पूछेगा यही कि तेरह ज़िलों वाला कौन सा जो है वो राज्य रहा जो तेरह नए ज़िलों का निर्माण किया और उसी के साथ टोटल संख्या जो है वो छब्बीस हो गई है। और जबकि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सीटें हैं वहाँ पर टोटल पच्चीस हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है नगालैंड देश की पहली कागज रहित विधानसभा। एग्जाम में यदि पूछा जाता है कि देश की पहली कागज रहित विधानसभा कौन बनी है तो वह नगालैंड की है। उन्नीस मार्च 2022 को नगालैंड विधानसभा पूरी तरह से कागज रहित होने वाली भारत की पहली विधानसभा बन गई है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट तथ्य, देश की पहली विधानसभा कागज रहित वो है नगालैंड की। नगालैंड विधानसभा ने यह उपलब्धि राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन नेवा के पूर्णतः लागू प्राप्त की है। तो जो पेपरलेस हो गई है विधानसभा, एप्लीकेशन का नाम भी याद रखिएगा, नेशनल ई विधान एप्लीकेशन that is नेवा को पूर्णतः जो है लागू किया है, जिससे कि विधानसभा जो है वो पूरी तरह पेपरलेस हो गई है। नगालैंड की साठ सदस्यीय विधानसभा में प्रत्येक टेबल पर एक टैबलेट या ई बुक को संबद्ध किया गया है। तो नगालैंड में टोटल जो विधानसभा सीटें हैं वह साठ हैं। इस प्रकार अब नगालैंड विधानसभा के सदस्य सदन की कार्यवाहियों में भाग लेने के लिए इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का प्रयोग कर सकेंगे। भारत सरकार के डिजिटल इंडिया मिशन के अंतर्गत राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन एक ई प्रशासन परियोजना है। इसका उद्देश्य राज्य विधानसभाओं को कागज रहित ई विधानसभाओं में परिवर्तित करने के माध्यम से डिजिटल हाउस के दृष्टिकोण को साकार करना है। तो दोस्तों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखना है कि देश की पहली कागज रहित विधानसभा कौन है, तो वह नगालैंड की विधानसभा है। और सीटें टोटल कितनी है, तो साठ विधानसभा सीटें हैं नगालैंड में। एप्लीकेशन भी याद रखिएगा, that is national e Vidhan application है, जो कि भारत सरकार का जो डिजिटल इंडिया मिशन है इसके तहत जो है एक ई प्रशासन परियोजना है। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव जो संपन्न हुआ उसके बारे में तथ्य है। 10 मार्च 2022 को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम जारी किए गए हैं। पांच राज्यों में कौन-कौन से राज्य शामिल रहे हैं? तो पंजाब, गोवा, उत्तराखंड, मणिपुर और उत्तर प्रदेश। अब आइए राज्य वाइज हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो पंद्रहवीं पंजाब विधानसभा के कार्यकाल की जो समाप्ति की तिथि है वह 23 मार्च 2022 निर्धारित थी, जिसके चलते 20 फरवरी 2022 को पंजाब राज्य में एक चरण में जो है वो चुनाव संपन्न हुआ। राज्य में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की जो कुल संख्या है, आपको जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है वो है पंजाब की विधानसभा सीटें कितनी है टोटल 117। गौरतलब है कि राज्य में आम आदमी पार्टी की जो टोटल मत प्रतिशत रहा है वह बयालीस दशमलव जीरो एक मत प्रतिशत के साथ 117 सीटों में बानबे सीटें जो है वो हासिल की हैं। तो वहाँ पर आम आदमी पार्टी की सरकार भी बन गई है। तो पंजाब राज्य के बारे में याद रखिएगा, टोटल विधानसभा सीटें हैं 117। मान लो जानकारी के लिए रखो, वरना ऐसे तो नहीं पूछेंगे। टोटल विधानसभा सीटें ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आम आदमी पार्टी ने बानवे सीटें अर्जित की हैं और वहाँ के जो मुख्यमंत्री बने हैं वो हैं भगवंत मान। ठीक है, अगला तथ्य है कि आम आदमी पार्टी देश की ऐसी एकमात्र एकमात्र ऐसी क्षेत्रीय पार्टी बन गई है जो दो राज्यों अथवा संघ शासित क्षेत्रों दिल्ली व पंजाब में सत्तारूढ़ है। तो याद रखिए ये भी तथ्य इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। दो तीन पार्टियों का नाम डाल दे और पूछ ले कि निम्नलिखित में से देश की कौन सी ऐसी एकमात्र पार्टी है जो क्षेत्रीय पार्टी होने के साथ उसने पूरे इंडिया में दो जगह उसकी सरकारें हैं। ठीक है, तो एक ऐसी क्षेत्रीय पार्टी है वो है आम आदमी पार्टी, जिसकी एक तो दिल्ली संघ शासित प्रदेश हो गया और पंजाब जहाँ पर सरकार है। आगे बढ़ते हैं तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पंजाब के बारे में क्या, टोटल विधानसभा सीटें 117, पूछ ले तो मान लो बानवे, आम आदमी पार्टी, मुख्यमंत्री कौन, भगवंत मान। बस इतना ही इम्पोर्टेंट है। साथ ही क्षेत्रीय ऐसी पार्टी है जो कि दो राज्यों में इसकी सरकारें हैं। अगली बात आती है गोवा से, तो गोवा विधानसभा की कार्यकाल की समाप्ति तिथि, ये सब गोली मार दो, ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। गोवा की जो विधानसभा सीटें हैं आपको याद रखना है टोटल कितनी है, तो 40 विधानसभा सीटें हैं गोवा में, जिसमें कि सर्वाधिक जो सीटें जीतने वाली पार्टी रही है वह बीजेपी रही है। सर्वाधिक 20 पार्ट सीटें जो है वो जीतने में सफल रही है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुमत के लिए टोटल जो है इक्कीस सीटें होनी चाहिए, तो बहुमत में नहीं रही, लेकिन हाँ हम जानते हैं सरकार तो बना ही लेंगे। और वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वह प्रमोद सावंत हैं, याद रखिएगा। टोटल विधानसभा सीटें गोवा में कितनी? चालीस। मुख्यमंत्री कौन? प्रमोद सावंत। अब बात आती है उत्तराखंड की। उत्तराखंड विधानसभा के कार्यकाल की समाप्ति की तिथि तेईस मार्च 2022 निर्धारित थी, जिसके चलते नई विधानसभा के गठन हेतु राज्य में 14 फरवरी 2022 को एक चरण में चुनाव संपन्न हुआ। तो उत्तराखंड वाले अपना याद रख सकते हैं कि हाँ कितने चरण में संपन्न हुए, है ना, तो वो स्पेशल हो जाता है। बाकी यूपी पीसीएस वाले अपना यूपी पीसीएस याद रखें कि कितने चरण में संपन्न हुआ चुनाव। याद है कि राज्य में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों की जो कुल संख्या है वह सत्तर है। तो टोटल एमएलए की संख्या कितनी है दोस्तों? विधानसभा सीटों की जो संख्या है वह सत्तर है उत्तराखंड में। चुनाव परिणामों के अनुसार राज्य में भारतीय जनता पार्टी सर्वाधिक सैंतालीस सीटें जो है उसने जीती। तो टोटल सत्तर सीटें हैं, सैंतालीस जीत गई, तो बहुमत के लिए छत्तीस होना चाहिए, तो बहुमत पूर्ण है। और मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये हैं पुष्कर सिंह धामी। याद रखिएगा दोबारा बना दिए गए हैं। वैसे अपने जो क्षेत्र रहा है इनका, जहां से विधानसभा चुनाव लड़ रहे थे, अपनी सीट तो हार गए थे, लेकिन इनको दोबारा बना दिया गया है मुख्यमंत्री। तो आपको याद रखना है उत्तराखंड से संबंधित कि उत्तराखंड विधानसभा में टोटल जो सीटों की संख्या है वह कितनी है, तो टोटल सत्तर सीटें हैं। मुख्यमंत्री बने हैं पुष्कर सिंह धामी और वहाँ पर जो सबसे ज़्यादा सीटें अर्जित की वो बीजेपी। ठीक है, इतना याद रखिए, सैंतालीस सीटें। आगे बढ़ते हैं। तो तीन राज्य कवर हुए, चौथा राज्य है that is Manipur. तो राज्य में नई विधानसभा के गठन हेतु चुनाव दो चरणों में संपन्न हुआ। गौरतलब है कि मणिपुर की पिछली विधानसभा का जो कार्यकाल रहा वह उन्नीस मार्च को समाप्त हुआ। राज्य में विधानसभा सीट, ये इंपॉर्टेंट तथ्य है। ठीक है, पांच राज्यों में चुनाव हुआ है तो एग्जाम में पूछा जा सकता है, राज्य की विधानसभा सीटें दे दें और जो यहाँ पर मिलाने को। तो राज्य में टोटल जो विधानसभा सीटों की संख्या है वह साठ है मणिपुर में। चुनाव परिणामों के तहत राज्य में भारतीय जनता पार्टी सर्वाधिक बत्तीस सीटें अर्जित की और मणिपुर के जो मुख्यमंत्री बनाए गए हैं लगातार दूसरे कार्यकाल हेतु, ये उत्तराखंड के भी जो है वो दोबारा ही बनाए गए थे। ठीक है, तो एन बीरेन सिंह को बनाया गया है मणिपुर का मुख्यमंत्री, याद रखिएगा। अब बात आती है अपने प्यारे उत्तर प्रदेश की, तो खासकर यूपी पीसीएस के लिए इम्पोर्टेंट है ही है, साथ उत्तर प्रदेश की सभी एग्जामों के लिए इम्पोर्टेंट तो है ही।
उत्तर प्रदेश में 18वीं विधानसभा, तो याद रखिएगा यह भी इम्पोर्टेंट है पीसीएस के लिए। यह सभी जो उत्तर प्रदेश के एग्जाम है कि कौन सी विधानसभा हेतु चुनाव हुआ है, तो यह 18वीं विधानसभा का चुनाव रहा है। कितने चरणों में संपन्न हुआ चुनाव, तो यह 10 फरवरी से लेकर के 7 मार्च तक, याद रखिएगा चरण जरूर 7 चरणों में संपन्न हुआ उत्तर प्रदेश का चुनाव। विदित हो कि 17वीं विधानसभा के कार्यकाल की जो समाप्ति तिथि रही है वह 14 मई 2022 निर्धारित थी। राज्य में विधानसभा सीटों की जो संख्या है वह टोटल कितनी है, 403 है, जो कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा ही है। जिसमें टोटल जो सीटें हैं 84 जो सीट है वह अनुसूचित जाति के लिए, 2 अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटें हैं। वैसे जब आप पढ़ते हो पॉपुलेशन इन सेंसस 2011 के अनुसार, तो एसटी की जो पॉपुलेशन है पूरे उत्तर प्रदेश में वह नाम मात्र की है 0.06% करके, ठीक है। तो इसलिए आप देख सकते हैं सीटों की जो टोटल संख्या है एसटी की वह 2 ही सीटें हैं 403 सीटों में। 403 सीटों में 2 सीटें हो गई एसटी की, और सीटें जो एससी की हैं वो हैं 84, 84 सीटें। बाकी जो बचेंगी वो अनरिजर्व्ड है ही हैं, ठीक है। बाकी महिलाएं भी जीती हैं चुनाव, ठीक है। कहीं कहीं आप देखोगे गूगल सूगल मत करना, सीधे गवर्नमेंट की वेबसाइट पर जाना, वहाँ पर टोटल आपको देखेंगे 47 महिलाएं जो है विधानसभा में निर्वाचित हुई है। तो याद रखिएगा महिला सीटों की संख्या इंपॉर्टेंट है, 47 महिलाएं। सिंपली जाइएगा गवर्नमेंट की वेबसाइट पर यूपी असेंबली डॉट इन पर, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। टेलीग्राम यदि आप मैं ज्वाइन किए हैं तो वहाँ पर मैंने शेयर भी किया था। पीसीएस के लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक है, एट the rate type करना है आपको, सिंपली अपने टेलीग्राम की सर्च बॉक्स में जाना है UPPCS kingdom. जैसे ही आप टाइप करेंगे टेलीग्राम चैनल का लिंक आ जाएगा, आप ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। दूसरा जो है वो Online Study Kingdom है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। पीसीएस के लिए आप UPPCS kingdom को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर कुछ आपको पीसीएस टेस्ट सीरीज भी मिल जाएंगी। अगला है, राज्य में भारतीय जनता पार्टी ने इकतालीस दशमलव तीन प्रतिशत मत प्रतिशत के साथ 403 सीटों में 255 सीटें हासिल की हैं। ठीक है, तो केवल और केवल जो भाजपा की सीटें हैं बीजेपी की, वो 255 सीटें हैं। बाकी और जो उनके सहयोगी दल रहे हैं, टोटल मिलाकर जो सीटें जीती है वह दो सौ मिला करके लगभग जो है दो सौ तिहत्तर, ठीक है। तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट जो तथ्य है आपका वो सीट है, टोटल 403 सीटें हैं और विपक्ष की जो, ठीक है, तो ये इन सबको इतना याद नहीं रखना आपको कि कितने कितने सीटें कितने जीती हैं। तो बड़ी जो पार्टी है वो बीजेपी है। आगे देखते हैं अगला जो तथ्य आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, that is Sahibabad निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार रहे सुनील कुमार शर्मा ने दो लाख चौदह हजार आठ सौ पैंतीस मतों के अंतर से सीट जीती है। तो याद रखिएगा जो रिकॉर्ड रहा है हाईएस्ट किसने तोड़ा है, तो ये है सुनील कुमार शर्मा, जो कि दो लाख चौदह हजार आठ सौ पैंतीस मतों के अंतर से सीट हासिल की है। कहाँ से दोस्त? तो ये साहिबाबाद विधानसभा से। नाम क्या है? तो सुनील कुमार शर्मा। कितने मत रहे? दो लाख चौदह हजार आठ सौ पैंतीस मतों से जो है हरा दिया। और ये जो रिकॉर्ड है ना, यह देश में विधानसभा चुनाव में सबसे बड़े अंतर से जीत का राष्ट्रीय रिकॉर्ड है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। यहाँ दो बीस तीस चालीस हज़ार से लोग जीते हैं, इन्होंने दो लाख चौदह हज़ार आठ सौ पैंतीस मतों से जो है जीत हासिल कर ली, जो कि पूरे भारत में नंबर वन रिकॉर्ड स्थापित कर दिया। नाम क्या है? सुनील कुमार शर्मा। कहाँ से? साहिबाबाद। अगला तथ्य है हरचंदपुर, जो कि रायबरेली में विधानसभा क्षेत्र है, यहाँ से इनका नाम है राहुल राजपूत, जो कि सबसे कम उम्र, जो कि उम्र जो एमएलए के इलेक्शन लड़ने का जो उम्र होता है, उम्र सीमा जो है वो आप जानते हैं 25 साल कंप्लीट होनी चाहिए। तो इन्होंने भाई जीत हासिल भी कर ली है, 25 वर्ष कंप्लीट हुआ, यानी 25 वर्ष की उम्र में ये विधायक बन गए हैं राहुल राजपूत सपा से। और दूसरे रहे हैं, ये भी सपा से ही जीते हैं, 25 वर्ष की उम्र है, अंकित भारती सैदपुर गाजीपुर से। तो ये अठारहवीं विधानसभा से सबसे युवा विधायक हैं। दोनों का नाम याद जरूर रखिएगा, राहुल राजपूत, दूसरे हैं अंकित भारती। इसके साथ ही आजमगढ़ जिले की निजामाबाद सीट से जीते आलम बदी, जो कि छियासी वर्ष उम्र, यानी सबसे बुजुर्ग यदि पूछा जाता है तो याद रखिएगा छियासी वर्ष की उम्र में विधायक बनने वाले हैं, इनका नाम है आलम बदी, ठीक है। तो तीन रिकॉर्ड आपने देखा, एक तो पूरे भारत में सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड मतों से विधानसभा यानी एमएलए जो बनने वाले रहे हैं वो रहे हैं सुनील कुमार शर्मा, जो कि रिकॉर्ड इनका जो रहा है दो लाख चौदह हज़ार आठ सौ पैंतीस मतों से जीते। उसके बाद सबसे युवा की बात की गई, सबसे युवा में दो लोग रहे हैं, एक तो रहे राजपूत यानी कि राहुल राजपूत हो गए, राहुल राजपूत, और दूसरे जो रहे हैं एक भारती that is अंकित भारती। ठीक है, तो अंकित भारती और राहुल राजपूत सबसे कम उम्र के विधायक बनने वाले हैं यूपी विधानसभा से। और पूरे भारत में सुनील कुमार शर्मा ने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया, अधिक मतों से जीतने वाले रहे हैं। इसके बाद अगर बात की जाएगी सबसे बुजुर्ग विधायक जो कि आजमगढ़ जिले से चुने गए, इनका नाम है आलम वदी। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने शपथ लिया है वो कहाँ पर लिया है? तो यह लखनऊ में जो स्थित है इकाना स्टेडियम। इकाना स्टेडियम का नाम जानते हैं बदल दिया गया है, अब यह बदल कर हो गया है अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम। ठीक है, भारत रत्न ऐड किया। तो याद रखिएगा इसी स्टेडियम में इन्होंने योगी जी ने जो है वो शपथ ग्रहण की है। कब? 25 मार्च 2022 को। उत्तर प्रदेश में अपना 5 वर्षीय कार्यकाल पूरा करने के पश्चात पुनः दूसरे कार्यकाल हेतु शपथ ग्रहण करने वाले योगी आदित्यनाथ राज्य के पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो यह भी रिकॉर्ड जो है योगी जी ने तोड़ दिया है। लगातार दो बार मुख्यमंत्री बनने वाले उत्तर प्रदेश के कौन हैं? तो वो हैं योगी जी, याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर, that is सघन मिशन इंद्रधनुष 4। तो ज्ञातव्य है कि 8 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सघन मिशन इंद्रधनुष का शुभारंभ किया था। कब हुआ थे शुरुआत इसकी? तो 8 अक्टूबर 2017 में। टीकाकरण कार्यक्रम को अधिक सघन और घनीभूत बनाने के उद्देश्य से इसकी शुरुआत की गई थी। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या समझे कि सघन मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है? तो टीकाकरण से। देश में नियमित टीकाकरण कवरेज को बढ़ावा देने के लिए I am I to को दिसंबर 2019 से मार्च 2020 के मध्य संचालित किया गया। सघन मिशन इंद्रधनुष 3 को 22 फरवरी 2021 से लेकर के 22 मार्च 2021 के मध्य 15-15 दिनों के दो दौर में, में संचालित किया गया। मिशन के तहत देश के सभी जिलों में 90% तक पूर्ण टीकाकरण कवरेज प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। 7 फरवरी 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री द्वारा सघन मिशन इंद्रधनुष 4 का शुभारंभ किया गया। तो याद रखिएगा लेटेस्ट सघन मिशन इंद्रधनुष, वैसे तो 8 अक्टूबर 2017 में इसकी शुरुआत की गई, उसके चरण, तो जो चौथा चरण है यह 7 फरवरी 2022 को शुभारंभ किया गया है, याद रखिएगा। इस मिशन को 3 दौरों में संचालित किया जाएगा। 33 राज्यों अथवा केंद्र शासित प्रदेशों के 416 जिलों में संचालित किया जाएगा।
मिशन के प्रथम दौर में 11 एवं द्वितीय और तृतीय दौर में 22 राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश शामिल है। मिशन का फोकस मुख्यतः क्या है? तो सार्वभौमिक टीकाकरण की दिशा में अस्थायी लाभ प्राप्त करने में योगदान देना, कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते नियमित टीकाकरण की धीमी पड़ी गति में तेजी लाना है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे जो संबंधित तथ्य आपको याद रखना है। सघन मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत कब हुई थी? तो 8 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरुआत की गई थी। साथ ही साथ जो चौथा चरण है ये कब शुरू किया गया है? तो इसकी शुरुआत जो है 7 फरवरी 2022 को केंद्रीय और स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री के द्वारा किया गया है। साथ ही साथ एग्जाम में इसे कभी-कभी टर्म से भी एग्जामिनर खेलता है। तो जो मिशन इंद्रधनुष है, सघन मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है? तो टीकाकरण से संबंधित, याद रखिएगा। और मिशन 4 को जो आ, संचालित किया जाएगा वो 3 दौर में संचालित किया जाएगा, ठीक है। बस इतना इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो पीसीएस हो चाहे अदर एग्जाम है। आगे बढ़ते हैं, बाकी मो फोकस्ड आप वहाँ पर कर ही ले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य है गोवर्धन संयंत्र, तो यह इंदौर, ठीक है। तो 19 फरवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंदौर में गोवर्धन संयंत्र का उद्घाटन किया है। जैविक कचरे से बायो सीएनजी का उत्पादन करने वाला यह एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा संयंत्र है। तो एग्जाम में यदि पूछा जाता है, चाहे भारत का सबसे बड़ा महाद्वीप यानी कि भारत में जैविक कचरे से बायो सीएनजी का जो उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा संयंत्र है वो कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इंदौर, मध्य प्रदेश में। साथ ही साथ यह एशिया का भी महाद्वीप का सबसे बड़ा संयंत्र है। यह संयंत्र स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2 के तहत कचरा मुक्त शहर के निर्माण के उद्देश्य के अनुरूप है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2 के तहत यह संयंत्र सार्वजनिक निजी भागीदारी पर आधारित है, ट्रिपल पी मॉडल पर। परियोजना को लागू करने हेतु एक विशेष प्रयोजन वाहन that is special purpose vehicle के रूप में Indore clean energy private limited को स्थापित किया गया है। यह संयंत्र प्रतिदिन 550 टन, यह इंपॉर्टेंट तथ्य है, यह संयंत्र प्रतिदिन 550 टन गीले जैविक कचरे को उपचारित करने में सक्षम है। इस संयंत्र के माध्यम से प्रतिदिन लगभग 17,000 किलोग्राम सीएनजी और 100 टन जैविक खाद के उत्पादन की उम्मीद है। तो यह जो तथ्य है पीसीएस के लिए इम्पोर्टेंट है। साथ ही साथ कहाँ पर इसका आ, मतलब उद्घाटन किया गया है। ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है। गोवर्धन संयंत्र इंदौर मध्य प्रदेश में मोदी जी के द्वारा उद्घाटन किया गया है और ये भारत का ही नहीं पूरे एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा संयंत्र होगा। साथ ही जो है स्वच्छ भारत मिशन शहरी टू के तहत जो है ये कचरा मुक्त शहर के निर्माण के उद्देश्य के अनुरूप होगा। और ये ट्रिपल पी मॉडल आधारित पर ये भी पूछ लिया जाता है कभी कभी पीसीएस में खासकर स्टेटमेंट दे सकते हैं, तो ट्रिपल पी मॉडल पर आधारित है। इसके अलावा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी इम्पोर्टेंट है, Indore clean energy private limited को जो है स्थापित किया गया है विशेष प्रयोजन वाहन के रूप में। और तो ये इम्पोर्टेंट तथ्य हैं, याद रखिएगा तीनों के तीनों कि संयंत्र 550 टन जो है वो प्रतिदिन गीले जैविक कचरे की उपचारित करने में सक्षम होगा। संयंत्र के माध्यम से प्रतिदिन लगभग सत्रह हज़ार किलोग्राम सीएनजी और सौ टन जैविक खाद के रूप में जो है वो उत्पादन उम्मीद है। तो ये सब तथ्य रहे इम्पोर्टेंट। अब थोड़ा बॉक्स में जो दिया है गोवर्धन योजना के बारे में देख लेते हैं। तो गोबर गोबर का पूर्ण रूप galvanising organic bio agro resources है, इंपॉर्टेंट तथ्य है। इस योजना की जो घोषणा है और बजट 2018-19 में ही की गई थी। इसका उद्देश्य पशुओं के गोबर और खेतों के ठोस अपशिष्ट पदार्थों को कंपोस्ट और बायोगैस में परिवर्तित कर उससे ऊर्जा उत्पन्न करना है। ये गोवर्धन योजना की शुरुआत यानी इसकी घोषणा बजट 2018-19 में ही की गई थी, याद रखिएगा। संयंत्र कहाँ है? इंदौर एमपी में, याद रखिएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for watching.